मुनी से आरुरुक्षू, आरुरुक्षू से योगारूड और योगारूड से अब उसका नाम पढ़ गया युक्त चार सोपानों को इसने क्रोस किया मुनी मनन किया आरुरुक्षो हो करम कारण मुच्चते करम की साधना योगारूढस्य, शमकारडम उच्चते, निवृत्ती की सातना और अब जाके इसका नाम पड़ा युक्त जो ये साधना का क्रम चला इसमें सबसे बड़ी बात जो भगवान ने बोली वो ये है उद्धरेत आत्मना आत्मानम विक्ती को अपना उधार स्वयम करना होगा किस से बोले स्वयम से करना होगा तो स्वयम से स्वयम का उधार करना होगा जैसे मैंने बोला उधार मतलब धा मतलब अपारण करना इसी से बना थोड़ा अपने मन को पुष करना पड़ेगा स्वयम को ही पुश करना पड़ेगा और उसमें विक्ति को कश्ट तो होता ही है तो उद्धरेद आत्मना आत्मानम नात्मानम अवसादयेद बुले उसका साधना का क्रम क्या होगा कैसे करें बुले काम करें सबसे पहले अपने मन को अपना दोस्त बनाए आदे से ज्यादा साधक मन को दुश्मन बना कर साधना करने बैठता है तो पहले से मन को वो कोसता है कि मन चंचल है मन लोबी है मन लालची है अब ऐसे मन को ऐसा वाक के बोल कर आप सोचो कि वो आपकी सहायता करे तो सहायता तो नहीं कर सकता है इसलिए बोला गया कि आपका सबसे बड़ा जो मित्र है वो कौन है बुले हमारा मन है बंदू आत्मनह मना सस्य येनात मैवात मना जिता जिसने इस पे क्या हासिल कर ली जीत कारकरन संघात स्थूल और सुक्षम शरीर को मैं अपने जीवन के लक्ष में नियोजित कर सकूं ये जीत है मैं फिर से बोलाओं कारकरन संघात मतलब स्थूल शरीर और सुक्षम शरीर को मैं जीवन का जो लक्ष निर्धारित किया है मैं उसमें इनको इन्वेस्ट कर सकूँ लगा सकूँ यही विक्ति की क्या हो गई जीट नहीं हुआ बोले तो अनात मनस्त शत्रुत्वे देखो जी यह आपके अपने हैं नहीं कौन स्थूल शरीर और सूक्षमेश कैसे हैं बोले शत्रुत्वे यह शत्रु की तरह वर्तन करते हैं कौन बाहर की दुनिया की बात नहीं की जारी है आपका अपना स्वयम का शरीर वही सबसे बड़ा शत्रु है और जब उसने जीत लिया सो कल आपने देखा जीतात मनह आत मनह जीता जिसने इस कार करन संगात को जीत लिया अब उसको इक कुपलब्दी प्राप्द हुई वो क्या थी प्रशानतस्य प्रशांती कार्थी किया गया निरुपद्रौ सुख पूरू की अवस्था जिसमें निरुपद्रौ नहीं है जिसमें सादक सुख पुर्वग बैठा है सुख की अवस्था है तो चितातमना, प्रशान तस्य और ऐसे सादक के अंदर परमात्मा समाहितः परिस्थिती कैसी भी हो वह जो परमात्मा है वो अच्छी तरीके से हितः समाहितः रखा हुआ है परिस्थिती कैसी हो बोले यह क्यों बोला तीन तरीके की परिस्थिती हैं बहुत शारिरिक बहुत दिक मान से तो शीत उष्णा सुख दुख और मान और अपमान यह होगे ना इन तीनों में प्रतिकूलताएं होने के बाद में भी देखो जी हो सकता है यह आपका फेवर ना करें अच्छा यह भी देखना कोई जरूरी नहीं कि यह आपके वर्ष में होएं अब जो शरीर की परिस्थिती है वो हमारे वर्ष में तो तो आप कर क्या सकते हैं चाहे वो हमारे फेवर में होए और चाहे वो हमारे फेवर में न होए चाहे जीवन में सफलता मिली हो चाहे जीवन में सफलता ना मिली हो परमात्मा समाहिता वो परमात्मा तो अच्छी तरीके से बैठा हुआ है अब इसी की लक्षन की कल बात कह रहा था है ज्ञान विज्ञान तृपतात्मा उसकी जो तृपती है उसकी तृपती का आधार विशे नहीं है इसको आज एक नए ढंक से कोशिश करना देखने है उसकी तृपती का आधार विशे नहीं है अच्छा हमारी तृप्ति का अधार विशे मैं यही सोच रहा था क्या विशे तृप्ति को प्रदान करता है या नहीं थोड़ा वायज मत होना अरे भाई कोई प्यासा है कोई भूखा है और उसको पानी मिल जाए तो दिखने पे तो लगता है कि क्या मिल गया इसको तृप्ति मिल गई पैसा मिल गया भूख मिल गई बोजन पानी मिल गया जो चाहिए था वो मिल गया तो विशे क्या हो गया तृप्त तो तो कहेगा कि मैं तृप्त हुआ अक्यूलि में तृप्ती का अर्थ यह है नहीं जो हम समझ रहे हैं कि मैं यहीं विचार कर रहा था एक ऐसा लगता है एक शब्द आवश्यक्ता और आप थोड़ा मनन करके देखना एक शब्द नेसेसिटी आवश्यक्ता और एक है तृप्ती कि इन दोनों में सोचने पर लगता है कि अंतर है कि हो सकता है कि जो नेसेसिटी की वस्तुमें हैं वो मिलने के बाद में भी व्यक्ति क्या होए अत्रप्त होए कि अब सबकी नेसेसिटी की जो लेवल है वो सबका अलग-अलग है अचा मैं आपको कहां से यह सूत्र दूँ तुलसी जाजी से पूछा गया भाई कि जीवन का जो सबसे बड़ा दुख है वो क्या है क्या बोला है नहीं दूख थोड़ी नहीं है सुख भी है यह वो तो विपत्ती के लिए बोला है जब तब सुमेरन भजन नहीं विपत्ती बोला है मैं दूख पूछ रहा हूं भई क्या परहित परहित सबसे बड़ा दुख है नहीं दरिद्र सम दुख जग यह किस लेवल पर कहा गया कि यहीं लेवल पर जीवन का जो सबसे बड़ा दुख है वो दरिद्रता है और दरिद्रता मतलब क्या अचा है अब यह यह बड़ा कॉंट्रोवर्सियल है कि आज पावर्टी लाइन जो पावर्टी शब्द है आप उसको डिफाइंड कैसे करोगे अब करोन व्यक्ति को एक बड़ी BMW कारणा मिली तो वो अपने आपको अमीरों की कोटी में क्या समझता है मैं सबसे बड़ा दरीद्र हूं और भगवान भार्शकार ने तो इसको और अच्छा कहीं क्लासिकल दरीद्र को बुले यस से विशाल तृष्णा जिसके पास तृष्णा है वो विक्ति दरीद्र है इस तुल लेवल की बात करूं आपसे नहीं दरीद्र समझता दरीद्रता से बड़ा कोई बुले जीवन में दुख नहीं है तो मेरे भी बहुत दिनों से मन में प्रश्न चाले अगर दरीद्रता जीवन का सबसे बड़ा दुख है तो सबसे बड़ा सुख क्या है तो इसका जस्ट कंट्रास्ट होना चाहिए तो इस कहां से संथ मिलन कहां से आगे भाई ओ चुपाई तो मारो गोली अभी आप अपने से रहो है हमारी स्थिती तो कुछ अलग है भाई तुलसीदार जी क्यों होगी आप सोचो नहीं दरिद्र सबसे बड़ा दुख कह दिया तो इसका जो अपोजिट होता है जो कंट्रास्ट होता वो यह कि सम्रदी से बड़ा कोई सुख नहीं है में दरिधरता दुख है तो आप संभुदी को क्या बोलोगे लेकिन तुल्सी दार जीने संभुदी को सुख नहीं का अब यह तो वह पागली तो हम लोग होना तो यही चाहिए नहीं दरिध्र दुख सम जगमाही तो दुख सबसे बड़ा दरिधरता है तो संभुदी सबसे बड़ा सुख है लेकिन दिखने को मिलता है कि सम्रद्ध व्यक्ति भी दुखी है तो जीवन का जो सबसे बड़ा सुख है वो सम्रद्धी नहीं दिया गया देखो जी यह थोड़ा चिंतन का विशे होना चाहिए क्या तो वो जो पाई तुलसी दाजी ने ठीकी लिखी संत मिलन से बड़ा कोई सुख नहीं ऐसा लिखा संत मिलन से क्या हुआ तो बोले जो चित है वो उदात हो गया इसका अब ध्यान से तोड़ा सुक्षमिता से समय जब थोड़ा समझदार वेक्ति क्याराहूं स्थूल की वेक्ति क्ले नहीं कहीं उसका चित एक वूची चीज में जब लग जाता है औरного से उसको जो सुक मिलता है उससे बड़ा उसको तृपती का कोई एहसास नहीं है एक यह अब संथ मिलन तो आप हटा दो तंथ मिलन तो फिर बहुत ज़्यादा अध्यात्मिक हो जाएगा मैं उतना नहीं कहना चाहता हूं कि जिससे चित उदात हो जावे उदात मतलब थोड़ा उंचे गमन करे हो सकता है किसी के लिए सत्संग अरे किसी के लिए ग्रंथ पढ़ना किसी के लिए पाठ करना किसी के लिए पूजा करना किसी के लिए जब किसी के लिए अन्वेशन करना एक बहुत पुराना रहस में उल्जा केस होए पुलीस के लिए CVI के लिए और कोई ओफिसर 10 साल की मेहनत के बाद उस केस को क्या कर ले सुल्जा दे अब उसको क्या होगा कितनी बड़ी त्रप्ती का एहसास होगा यह त्रप्ती कहां से आई यहां संत मिलन तो नहीं आया संत मिलन एक उपाए है संत मिलन उपाए है उससे होता क्या है चित उदात हो गया तो मैं परिवाशा को बड़ी करता हूँ जिस चीश से चित में उदात भावनाएं चित उचे के और जाने लगे आप समझ लेना वो आपका क्या है सुख है वहीं आपकी क्या है त्रप्ती है कई बार व्यक्ती को सब कुछ मिलने के बाद में भी वह त्रप्ती का भाव नहीं आता देखो अब ये विशे बड़ा व्यापक वेदव व्यास जी को सब कुछ करने के बाद भी त्रप्ती का भाव नहीं आया पढ़ना अब जरा ये भागवत सब कुछ करने के बाद में भी बोलते हैं अभी चित ऐसा नहीं लगता कि ये कुछ मिल गया अरे ब्रह्मसूत्र लिख डाला ब्रह्मसूत्र लिख दिया वेदान्त लिख दिया सब कुछ कर दिया लिख दिया उसके बाद भी वो एक तृप्ति के बिंदू तक मैं पहुंच नहीं पा रहा हूँ यही आल ब्रह्मा जी का भी हुआ है यही आल नारज जी का भी हुआ है सबके एक ही कानी है नारज जी को कहा गया आपसे बताओं चलती फिरती विश्व विद्याले चलता फिरता लवा पढ़ना कौन सी विद्या में वो पारंगत नहीं थे पढ़ना एक भी आधुनिक विद्याएं में आपसे कह रहा हूँ आधुनिक विद्याओं में नारज जी पारंगत है इसलिए नामी पढ़ा नारण ददाती जो ग्यान को देता है मलब देखो एक तरफ इतना ये सब ग्यान होने के बाद में भी व्यक्ति को तृप्ति का हिसास नहीं है इसका मतलब ये भी सिद्ध होता है कि इतना भहुतिक ग्यान अरजित कर लेने के बाद में भी व्यक्ति को एक बिंदू पर तृप्ति का हिसास नहीं है और आप द्यगत में देखते हो, सब कुछ मिलने के बाद में भी विक्तितरप्त नहीं है, विदव्यास जी को यही कहा गया, आप थोड़ा भक्ति का क्या कीजिए, गुडगान कीजिए, तब उन्होंने भागवत लिखिए, इतना करने के बाद फिर क्या लिखी, भागवत ल नहीं की, सब लिखडाला है, सब जानते हो आप, अध्यात्म विद्या नहीं जानते, बहुत दूसरे को जानना वो विद्या तुमको सब प्राप्त है, अपने को जानना ये विद्या प्राप्त नहीं, जानो तो नारज जी अध्यात्म को तो जानो आप, मैं यही कहना चाह संथ के मिलन से ऐसा माना जाता है कि व्यक्ति का जो चित है वो कैसा हो जाता है उदात थोड़ा पवित्र थोड़ा उंचे उठने की एक चाहत आती है इसलिए उस सादक व्यक्ति को मिलती किसमें संथ मिलन Oh मैं यह सुत्र क्या कहा जा रहा है यह बहुत विशे है तो विशे एक तक आपकी जो प्यास है उसको क्या कर सकता है पूरा कर देता है इन आप बोलो कि तृपती आपको दे दे विशे तो विशे तृपती नहीं दे सकता हो गया कि नहीं हो गया अब किसी का लिवल ऐसा ही है कि जिसको इस अध्यातम के अलावा पहले रोटी चाहिए तो मैं उसे कहूँँगा पहले रोटी लेनी चाहिए उसके लिए अध्यातम जरूरी नहीं पहले तो क्या करे रोटी खाया जिससे कमसेक उसका पेट तो भरे हो गया ना ये विक्तिक तृप्त किसे है ग्यान विग्यान तृप्त आत्मा लेखो जी तृप्त है इसको जो सैटिस्फेक्शन का पॉइंट है उसने ये अचीव कर लिया कहां से कल मैंने बताया आपको ग्यान और विग्यान जो शब्द के शब्द क्या लिखाता है यहां क्या लिखाता है पदार्थ का जो ग्यान है वह ग्यान है पदार्थ के शब्द के अर्थ का स्वानुभाव होना वह विग्यान है अंडरलाइन की हो गया आपने पदार्थ के अर्थका स्वानुभाव होना ये विज्ञान है जैनकर नोश सिर्फ ग्यान नहीं चाहिए थो आप एक teacher बन सकते हो एक ओरेटर बन सकते है तुप्ती का एसास नहीं होगा ग्यान विज्ञान तिर्पतात्मा तो इसको तुप्ती का एसास विशय से नहीं है बलकि चित के उतादी करण से है चित इसका कैसा है उतादते है अच्छा आगे कूटस्थो विजितें द्रियह कर लेखा आपने कूट की तरीके से ये स्थित है कूट की तरीके से स्थित है मतलब इसमें कहीं चंचलता कहीं सुराख नाम की चीज नहीं ही हिलता नहीं है ये अविजिते इंद्रिया तो बोला ही गिया कि जितात्मा और इसका नाम पड़ गया युक्ता इती उच्चते इसको क्या कहते हैं युक्ता और अब इसकी एक और विशिश्चता हैं बताते हैं सम ये सम है किसमे समलोश्टाश्मकांचना कल ये बात मैं कह रहा था एक बात दियान रख लेना हम सोने का मूल इसके लिए कम नहीं हो गया सोना सोना ही है ये मत कहते ना उसके लिए सोने का मूल नहीं है सोना सोना ही है लोहा लोहा है पत्थर पत्थर है तो हुआ क्या इस प्रशन को आप पैदा करो मेरे लिए मुल्यवान वस्तु कौन सी है कि जुरूरत तो बहुत सारी है मुल्यवान तो कोई एक या दो चीज होगी मेरे लिए मुल्यवान चीज कौन सी है मुल्य मंदला वैलिबल अब आम व्यक्ति सबसे ज़जार मुल्यवान किसको मनेगा सोने को अध्यात मतला ना अब मतलब जबरदस्ती क्यों लाए हर व्यक्ति सोना खरीद के रखना चाहता है क्यों उसके चित्त में ये बात घुज गई है कि मैं जब विपरीद परिस्तिती में होंगा तो मेरी मदद अच्छा उस जगा ईश्वर का भाव क्यों ना आया पाता नहीं आस्तली सेट मुझे कितने संतों ने सोना खरीदा होगा मुझे अगर उसने खरीदा होगा तो मैं कह सब्थों कि वो जन्त नहीं पर फिर अंतर क्या रह गया यही तो बहुत बड़ा अंतर दोनों में पैदा करता है इसलिए मैंने मुल्यवान चीच कौन सी है शास्त्र में कहा गया मुल्यवान चीच वो है जो आपको तृप्ति प्रदान करें सिद इसी परिवाश आए जिस चीच से व्यक्ति को तृप्ति प्रदान होती है वह चीच उस व्यक्ति के लिए मुल्यवान है जिसको देखो आप अध्यात में होते वे मैं कहा हूँ सोने से रखने से ये लगता है और रखने के बाद व्यक्ति को मन में क्या आती है तृप्ति आती है तो आप समझ लेना भाया आपकी मुल्यवान वस्तु सोना है और तृप्ति भी किसमे है सोने में लेकिन एक व्यक्ति को लगता है कि में वो चीज नहीं खरीद सकता सोने इसे जो चीज मुझे चाहिए अब देखो बदला ना परिभाशा सोने से खरीदने से आशांती बढ़ सकती है यह भी हो सकता है अब क्या चाहिए खरीद आता शांती के लिए हो क्या गई इसलिए जरा एकदम से conclusion पर jump मत मारना जिस चीज से मुझे तृप्ती का एहसास हो वो चीज मुलेवान है वस्तू का मुले कम नहीं हो गया ध्यान आखना वस्तू का मुले वही है चाहे आपको ग्यान होए और चाहे आपको ग्यान नहोए सोना सोना ही है सोने के प्रती जो महिमा बुद्धी थी वो क्या हो गई? खतम हो गई बुद्ध्यान से बारी की है इसमें अंतर सोने की कीमत कम नहीं हो गई सोने की कीमत नहीं कम हो गई सोना सोना ही है उसके मन में सोने के प्रती जो महिमा बुद्धी थी वो कम हो गई यह महिमा बुद्धी कहां लगी है यह देखना चाहिए बहुत बड़ी चीज़ है आपसे बता हूँ इतने जल्ली समझ में नहीं आती है महिमा बुद्धी मेरी कहां पर लगी है यही बोलते हैं वरण यही मूल है मूले कुठारा गात आप जानो तो कि मैं किसको वैलियूबल मानता हूँ एक तरफ ये और एक तरफ ये चुनना तो किसको वेख्टी कह सकता है भगवान कीमती है अद्यात में कीमती है यह तब है जब दूसरा वाला उप्शन उसके हाथ में अगर वो आ जाए तो तो वेख्टी कहा है हाँ ठीक है पहले इसको ले लेते हैं फिर उसके बाद में करें सत्संग कहीं चला जा रहा है क्या गीता कहीं चली जा रही क्या इसका मतलब कहीं चित में मेरे प्रती महिमा बुद्धी और आपको पता है अठोपने शद में इस बात को बोला यमे वैशव रुणते तेन लब्वे आत्मा के साथ ये है इश्वर के साथ ये है और इश्वर भी कृष्ण के साथ तो यही ही है मैं कह सकता हूँ अगर कहीं उसने ये देख लिया कि आपकी महिमा बुद्धी कहीं है आत लगा हुआ है वो जब तक आपको कंगाल और ऐसा दरिद्र नहीं बना देता तब तक वो चैन नहीं लेता क्यों वो कहता आप जान लो जड़ा देख लो ये शीव के साथ नहीं इतना देखवा जब आप और विवक्ती पढ़ेंगे तो आपको अंतर समझ में आएगा तो उस चीज के प्रती आपकी बुद्धी जब तक कृष्ण खतम नहीं कर देते तब तक अपने प्रती उनकी महिमा बुद्धी तो जागरत नहीं होगी तो पहले तुम इसी को ले लो इसी को जान लो पहले कर लो अगर लाजी बचानी थी तो पहले क्यों नहीं बचाई लाजी बचानी थी पहले क्यों नहीं पहले जहां बरुसा है हमें बुरा भी नहीं लगता हमें बुरा नहीं लगता आप चले जाओ जब देख लिया जुन लिया कोई नहीं है अपका हो गया तब वो वेतिया आजाता है चावल के समय में अखिर जब लाज बचानी थी तो पहले ही आ जाते कर देते ही काम पहले से कृपा कर देते नहीं किया आखरी चावल रहने के वो भी खतम हो गया उसके बाद में विक्ति वो आता है सोचो आप बहुत बड़ा सिधान्त है ये इस भागवत में कि जब तक महिमा बुद्धी कहीं होगी आप ध्यान रखना आप so-called spiritual विक्ति बन सकते हैं I'm again saying so-called spiritual so-called intellectual but वो जो भकत जो इश्वर है ना वो अंदर नहीं आने वाला मंतर आद कर सकते हैं बोल सकते हैं टीका लगा सकते हैं चंदन लगा सकते हैं यशा सकता है पैसा सकता है धना सकता है सम्रदी आजाए बड़े बड़े लोग जुड़ जाएं यह सब संभव है यह सब तो शब्द का कमाल है एक्चिली में वो नहीं आएगा जिसको आना चाहिए देखो जी क्योंकि वो जिस दिन आएगा उस दिन फिर प्रेम गली अती साकरी जामें दोना समय मतलब जहां दोईत है वहां नहीं आसकता देखो जाएगा वो तो सिर्फ अपनी हो रही द्यान चाहिएगा यह पकी बात महिमा भुद्धी कहीं है और मैं सेवा कहीं कर रहा हूँ तो आप सोचो कितना अंतर है मैं रहता कहीं हूँ, इन्वेस्ट कहीं कर रहा हूँ, जा कहीं रहा हूँ मन कहीं लगा पड़ा है अस्तव्यस्थ है पूरा व्यक्तित्त तृप्ती का एहसास वहीं है जहां मेरी मुल्यवान बुद्धी है मुल्यवान बुद्धी वहाँ है जहां मुझे लगता है कि इस से मेरे तृपती मिलती है जिस दिन इस शब्द में इस तत्त में इस भगवान में ऐसा एक भुद्धि जागरत हो जाए मुझे तो तृपती इस से मिलती है और तब देखो आप वो ना आता हो तो लेकिन उसको पता है कि अभी मेरे उपर इतना विश्वास तो कहां से आएगा तो नियमी तोड़ जाएगा फिर इस समलोष्टाश्म कांचनह देखो जी विशे के प्रती जो उसकी महीमा बुद्धी थी वो कम हो गई विशे का जो मुले वो है द्यान रखना सोना सोना ही रहेगा लेकिन उसके लिए सोने की कोई कीमत नहीं है कोई बक्ती करे और सोने की महीमा बुद्धी को भी रखे और इश्वर को भी रखे और समय आने पर बोले यह है समय आने पर वो है यह नहीं चल सकता देखो तो इसके लिए क्यों हो गया सम क्यों हो गया क्योंकि इसके तृप्ती का जो एहसास है इसका कहीं और है इसकी तृप्ती का एहसास ग्यान विग्यान तृप्तात्मा अब देखो आप जड़ा त्रप्ति कभी-कभी व्यक्ति को लगता है संबंध से है रिलेशन से कभी-कभी लगता है स्वरन से है ये सब चीजें जैसे ये आपके पास में आती है तो आपको अपना जो असली सुरूप है वो क्या करती है दिखा देती है अब ये कभी आपको और आएगा पास में विशय तब खोलूँ गई ये दूर के ढोल सुहावने वाली बाते हैं जो भी विशय है वो दूर है तब तक तो सुहावना लगता है लेकिन पास आने पर जो चीज हमें चाहिए हमें दिखता है कि ये चीज अब सोना खरीदा था लोग जो परिवार है वो हमसे क्या रहे समंदी बने रहें लड़के लड़की फोते फोती जुड़े रहें और हुआ क्या उसी सोने के कारण सब दुश्मन हो गए दूरेश भाव हो गया किसके कारण उसी समपत्ती के कारण और खरीदा किसके लिए था अब आप देखो तो जगड़े की जड़ क्या होई तो इससे सिर्फ इतने ही सबक लेना चाहिए कि मेरी तृपती यहां नहीं है आवश्यक्ता हो सकती है तृपती तो इसमें होने वाली नहीं है तो यह तो जो दिखाया गया यह दिखाया गया नि आख कि आनि सोना लएट लेकिन अब पहलता है सजीव में भी सम है इस ए दिख दिखायOTं फोले सजीव में सम मतलब क्या दोले 팔, जोले एक व्यक्ति के पास यह च छे साथ लोग रहते है हर व्यक्ति के पास हैं यह कॉन सुरद, मित्र गिन ले ना कितने होते हैं सुरद, मित्र अरी उदासीन मद्यस्थ, द्वेश्य बंदुशू, साधू पाप कितने हो गए हाँ गिने कि नहीं यह अटा ज़ा चलो आप साधू और पाप और चलो आप कितने हो गए सुरद एक मित्र दो, अरी तीन, उदासीन चार, मद्यस्थ, पाँच द्वेश्य बंदुशू, यह साथ जीवित लोग हर व्यक्ती के साथ में हैं, हर एक व्यक्ती के साथ यह साथ लोगों का सरकल है, कौन-कौन है सुरद, मित्र, अरी, उदासीन, मद्यस्थ, द्वेश, बंदुशू इन में भी वो सम है समझना जा रहा है, श्लोग क्यों आया निरजीव के प्रती सम है तो सजीव के प्रती भी सम है सजीव के प्रती सम है मतलब बोले, पहला, सूरद सूरद मतलब अभी आपने पढ़ा था यह शब्द पांचमेंद द्याय में आया क्या परिवाशा दी गई? यह पांचमध्य में भी पढ़ा है नहीं मैंने इसको अंडरलाइन करा होगा आप देखना सुरत मतलब क्या एक शब्द है एक शब्द है कृतग और एक शब्द है कृतग न मांच़ गर्त मतलब किया गया इस वे मिसी कुछ करना नहीं है द्यान ठखना कि कये दांगन और कर अग्यं इनमें जो common शब्द आप शुरत कृत मतलब किया गया है जो किये गए काम व्यक्थी मान था जानता है यह मतलब जानता है मानता है कि इसको कृत उस व्यक्ति को बोलते हैं कृतक ग्यां जो व्यक्ति के लिए किया गया किया उसके लिए भी गया लेकिन वो उसको नहीं मानता है ग्ना उसको क्या बोलते हैं कृतक ना शास्त्र कहता है ये तीन लोगों के प्रती करतग्यता का भाव सदैव होना चाहिए माता, पिता और गुरु इनके प्रती करतग्यता का भाव सदैव जीवन भर जगरत रहना चाहिए अब ये थोड़ा भावनात्मक मुद्दा हो जाता इसलिए मैं इस पर ज्यादा नहीं बूलता ये याद रखना चाहिए जो इस इहसान को नहीं मानता है वो जीवन में सुखी नहीं रह सकता कभी अब हर माता पिता जितना कर सकता है जितना संभव है वो उतना अपने बच्चे के लिए करता है अगर वो असलियत में माबाप उसका तो आनंद इसी में छिपा रहता है कि आप प्रसन तो वो प्रसन आप दुखी तो वो दुखी सोचो आप तो कम से कम हमें कृतग्य बनने की कोशिश करनी चाहिए इस कृतग्यता का जो भाव विक्ति रखता है उसी को मैं क्या बोला हूँ अभी सूरद हो गया वो सूरद में भी मिलने पर कैसा है सम है माता में पीता में गुरु में भी कैसा है सम है हशा आगया जाएं मित्र अब ये अंडरलाइन कर ले ना लगि मैंने परिवार प्रत्युपकार अनपेक्ष उपकरता यही बात पहले भी बताई गई थी उपकार के बदले उपकार नहीं यह तो दोस्त है आपने खिलाया उसने खिलाया इसने किया उसने किया और आपने नही किया तो उसने भी नहीं किया लोगे यह चाहा थी तो यह तो नीचे गिर गई यह मुलते हैं प्रत्युपकारम पहला शब्द देखना वो उपकार करता है लेकिन अनपेक्ष किसी प्रकार की कोई अपेक्षा नहीं रखता मतब उस व्यक्ति के लिए काम करें और काम करने के ब पीता और और बाद में पढ़ेंगे तो माता पीता को भी शास्तर में हटा दिया गया अगर असली गुरु है तो वो भी उससे कोई बदले में कोई चाहत नहीं रखता यहीं चाहत है कि इस कारे को क्या करें वो आगे बढ़ाए बस उसका नाम ले ना ले क्या करता है वह जो ग्यान है वह जो तत्तु डाला गया है वह तत्तु को क्या करें आगे बढ़ाए अब नैचरली अगर वो शिश्य होगा तो नाम ले गई लेगा अपने गुरु कैसा कैसे हो सकता है जिसके कारण वो जिन्दा है आप उसका नाम नालोच सा कैसे हो सकता है सोच के देखो आप जिसने अध्यात में की A B C D करके और आपको बड़ा बनाया और बड़ा करके आप में जान डाली और आप बोलो कि नामी नहीं लें ऐसा तो संभव नहीं होना भी नहीं चाहिए प्रतिवकार अनपेक्ष अपेक्ष नहीं अनपेक्ष उपकरता में करता नहीं है कैसा है उपकरता अच्छा मित्र अब मित्र के बारे में क्या कहा चाहिए अपने को दो देखने का नाम मित्र है अपने को दो देखना अगर वो दूसरा आपकी तरीके से आपको इतना विश्वास है तो समझना कई बार शास्तर में दिया गया जैसे आपका प्रतिविम्ब दिखता एक है हैं कितने वो मतलब यह पारदर्शिता की बुद्धी और ऐसी बुद्धी कि जहां मैं नहीं हूँ वहां यह है तो मेरे रहने के बराबर है यह व्यक्ति मैं आपको एक्जेम्पिल भी द मेरी बजाए यह है अगर यहां पे आपने उसको अपॉइंट कर दिया है और आपके मन में यह वुद्धी है कि मेरी जगा आपको पता लगा कि तो आप गए उपता लगा उसने सब खाली कर दिया तो मित्रता नही है अपने को इसलिए मैंने बोला कि दो देखने का नाम दो देखने शरीर दो हैं शरीर दो हैं अलग अलग है लेकिन अपने आपको इसमें उसने क्या कर दिया रग दिया एक्जैंप्यन दाराण को मिश्रा जी दाराण मिश्रा द्वेश जी नहीं विदूर जी ऊपर थे मितरता नहीं थी आपस में नहीं एकदम मितरता ही नीन में कृष्ण ने विदूर को मितर नहीं माना कभी है उनके पूझ ये थे पता है आपको कि विदूर के घर साख खाया था जाके हां अर्जुन तो शिश्य था बात में उसने मितरतावा हटा ली अपनी कृष्ण और उधाओ अभी भी बद्रिनात में कृष्ण की मूर्ती हट जाती तो पूझा किसकी होती है उधाओ की कि समय नहीं है इतना देखो यह जो मंदिर होते हैं इनमें एक मुख्य प्रतिमा होती जैसे मालीजे हमारे तो मुख्य प्रतिमा से तो आप छेड़ चाड़ कर नहीं सकते जादा श्रंगार किसका करें तो पत्थर की होगी उसमें बहुत सारा इधर उधर होगा आप उसको ले भी नहीं जा सकते हैं गंगास्नान कराने तो उसी के समानांतर एक और प्रतिमा अरकी जाती है उसको बोलते हैं उधाव मूर्ति उसको मूर्ति को और कुछ नहीं बोलते हैं दियान रखना है उसको क्या बोलते हैं उधाओ मूर्ति तो जब स्नान कराना है भोग लगाना है कहीं नहलाना है कहीं कुछ करना है तो कुछ मूर्ति को ले गए उधाओ मुख्यमूर्टी को नहीं कर सकते भागवान ने ऐसा अपना स्थान दिया कि मेरे बराबर कौन है ये और दोनों में भाव क्या था मित्रता अब कभी आपको भागवान अभी होगी तो उसमें आप आएगा ये प्रक्राण उदाव वही वस्तर पहनते थे जो कृष्ण ने उतारे थे इसके अलावा वो दूसरे वस्तर नहीं पहनते थे कृष्ण के उतारे गए वस्तर अब कृष्ण भी ऐसे थोड़ी न चिरकूट आदमी थे कि फट पूटा गया और सब मलिन हो गया तो दे दे उनको इसे हां मतलब फेकने वाला हो गया तो बोले तुम पहन लो यह थोड़ी न किया उनको अरे जैसे अपना म अभाब मंडल्व कृष्ण का साज कृष्ण का संगार कृष्ण की मुद्रा कृष्ण की गाड़ी सब अलग थी कृष्ण कैसे समझ लेगा कोई लेकिन जब पास में जांगे देखा तो वास्तों में वह कृष्णी तिन जया रहे थे उन्होंने बोला मुझ को कृष्णा मत समझो क्रिवे घुल पितो इसी बात करने लेगी सब उन से तब अन्हें बोला। नाई मैं कृष्ण का दोस्त हूं तो बूले जाड़ी कहांसे यह वस्त हृष्ण यह तो नीए बोले के बोले मैं उनी का सखा हूं मैं वही देता हूं जो वो मुझे देते दो कृष्णा ने अपना ही वाहन दिया था देखो यह ऐसे उदारण भी है गुरुदेव तो ऐसा बोलते थे भगवान मिलना मुश्किल है अब मतब भगवान मिलना असान है मित्र मिलना कठीन है मित्र मिलना बहुत कठीन है अपने जैसा दूसरा कोई वेक्ती मिलना सोचो आप जहां आपकी अनुपस्थिती हो उस वेक्ती को आप लगा दो और आपको तृप्ती का एहसास हो असान है यह चीजिए है इसमें बड़े चचचे विशें मैं आपको रखोंगा का राम चुरत्मानस पर बेक्ष प्रकरणी लिखतीय राम और सुग्रिव की मित्रता को वहां मित्रता को डिफाइंड किया गया आपकी प्रियारिटी कौन है कि मिया एससा डिफैंड किया बेंडी मेरी प्रियारिटी मैं ना होकर मित्र होए तो समझ लेना आप उसके true friend है आप क्या कहना चाहरे है उसका रज के बराबर दुख को मैं पहाड के बराबर समझता हूँ मेरा पहाड के बराबर दुख मैं अपने दुख को रज के समान समझता हूँ अंदर देखना बिकल दिखाऊंगा आपको मैं चौपाई भी दिखाऊंगा यही क्या चौपाई भूली है ना जेना मित्र हो ही दुख खेर अभी तो आप इतना समझ आप अपना अपना आप लोग देखना जरा भीया हमको अपने दुख क्या लगता है ओफ ओफ मुझे लगता है कि हमको लगता है मैं इतना भी बार है तो आप दस मिनिट के लिए पैस एक काम करो आप हॉस्पिटल हो आवा दिख जाएगा आपको असली दूख हमको क्योंकि हम सिर्फ स्वयम के बारे में सोचते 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 हमें लगता है कि हम ही सबसे बड़े दुखी दुखी आत्मा है अरे बाहर तो निकलो अभी जाके तो देखो आप क्या हाल है अब मन का स्तर देखना मित्र क्योंकि तो को हम लोग समाज में कहीं नहीं कहीं सब बाते करते हैं मित्रता की पहली शर्ट, मित्रता की पहला सिंटम ये है प्रियारिटी क्या होनी चाहिए? प्रियारिटी ये कि मैं दूसरे वाले को दुख जो की रज के समान है रज मतलब काण़, मैं उसको पैसा समझता हूँ, बहुत बड़ा, और मेरा बहुत बड़ा दुख, हो क्या रहा है भी, उसका उतना बड़ा दुख मेरे लिए रज के समान है, मेरा जरासा सुई चुबो दे कोई, तो मेरा दुख तो बहुत बड़ा है, यह मित्र नहीं है, मै अब कल कोशिश करेंगे, मित्रता की दूसरी जो प्रवेंदन की शर्त है वो है पारदर्शिता, ट्रांस्पेरेंसी, इसी का नाम मित्र है अँछिली में और कैसे, और क difStar रिफलेक्शन दीखता है, ट्रांस्पेरेंसी तो है, काँच में आप अपना ही प्रतिभिंब कहा देखते हैं दूसरे काँच में मित्रता का दूसरा लक्षन पारदर्शिता कल बात को अगयों कल शुक्रवार है ना भी कल दो तारीख है ना उम ठूर्नमद पूरनमिधंपूरौमधफूर्ना हां पूरुनमध अच्यते पूरुणस्य पूरुनमाधायच पूरुनमेवावशय्यते गुरु नमे वाव शिष्यते ओम शान्ति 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 ही हरियों श्री गुरु ब्यो नम हरियो धन्यवाद। झाय हर एा स데न्ति शान्ति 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 ग र hydration झाय झाय हता उ जाता град camera झाल झाल झाल